हाय दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जो चांद है उस पर जो दाग लगा होता है उसके पीछे क्या रहस्य है। इस वीडियो में हम आपको इसी बारे में जानकारी देंगे। बिना समय गवाए चलो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चांद के रहस्यों में सबसे बड़ा रहस्य यही है कि आखिरकार चांद का जन्म कैसे हुआ। इसके पीछे विज्ञान के अपने तर्क हैं और धर्म ग्रंथों की अपनी ही मान्यताएं हैं। जल के देवता चंद्रमा, मन के कारक चंद्रमा, सभी सत्ताईस नक्षत्रों के स्वामी चंद्रमा आदिकाल से ही चांद को लेकर कई सारी धार्मिक और सामाजिक मान्यताएं चली आ रही हैं। चांद के वजूद और अहमियत को लेकर कई तरह तक दावे भी किए जाते रहे हैं। युगों युगों तक चांद इंसानों के लिए रहस्य और रोमांच का सबसे बड़ा केंद्र बना रहा और आज भी इसके कई सारे ऐसे अनसुलझे रहस्य हैं जो दुनिया को हैरान करते हैं। चांद के रहस्यों में सबसे बड़ा रहस्य यही है कि आखिर चांद का जन्म कैसे हुआ। इसके पीछे विज्ञान के अपने तर्क हैं और धर्म ग्रंथों की अपनी मान्यताएं बताते हैं। आपको अलग अलग पुराणों में चांद के जन्म के बारे में क्या क्या कहा गया है। चांद के जन्म का रहस्य। मत्स्य और अग्नि पुराण के मुताबिक चांद की उत्पत्ति ब्रह्मा की कृपा से हुई। कहते हैं जब ब्रह्मा जी ने सृष्टि की कल्पना की तो सबसे पहले अपने मानस पुत्रों की रचना की थी। उनमें से एक मानस पुत्र थे ऋषि अत्रि। ऋषि अत्रि का विवाह ऋषि कर्दम की पुत्री अनसुईया से हुआ था। ऋषि कर्दम और अनसुईया के तीन पुत्र हुए, दुर्वासा, दत्तात्रेय और सोम यानी चंद्रमा, जिन्हें ब्रह्मा ने तमाम नक्षत्रों, वनस्पतियों, ब्राह्मण और तप का स्वामी नियुक्त किया। चांद के जन्म से जुड़ी दूसरी कहानी यह है कि पुराण में चंद्र के जन्म की एक अलग ही कहानी बयान की गई है। उसके मुताबिक जब ब्रह्मा जी ने अपने मानस पुत्र अग्नि को सृष्टि का विस्तार करने को कहा तो महर्षि अत्रि ने कठोर तप शुरू कर दिया। तपस्या के दौरान महर्षि अत्रि की आंखों से जल की कुछ बूंदें टपकने लगीं। प्रकाशमयी बूंदों को दिशाओं ने स्त्री रूप में प्रकट होकर ग्रहण कर लिया, लेकिन प्रकाशमान गर्भ को दिशाएं अधिक देर तक धारण न कर सकी। दिशाओं ने गर्भ त्याग दिया, जिसे ब्रह्मा ने पुरुष रूप में चंद्रमा बना दिया। कहते हैं चंद्रमा की तब तमाम देवताओं, ऋषियों और गंधर्वों ने स्तुति की और चंद्रमा के तेज से ही धरती पर दिव्य औषधियाँ पैदा हुई थी। चंद्रमा के जन्म से जुड़ी एक तीसरी मान्यता भी है, जिसका जिक्र स्कंद पुराण में किया गया है। इसके मुताबिक जब देवों और असुरों ने क्षीर सागर का मंथन किया तो समुद्र से चौदह रत्न निकले थे। उन चौदह रत्नों में से चंद्रमा भी एक थे, जिसे शिव ने अपने मस्तक पर धारण किया था। दरअसल समुद्र से निकले विष को लेकर जब हाहाकार मचा था तो शिव ने पूरा विष स्वयं ही पी लिया था, जिससे उनका गला नीला पड़ गया था। शिव को शीतल करने के लिए चंद्रमा उनके मस्तक पर निवास करने लगे।
चंद्रमा की मौजूदगी का धार्मिक प्रमाण मंथन से पहले का है। स्कंद पुराण में भी कहा गया है कि समुद्र मंथन का मुहूर्त निकालते वक्त चंद्रमा और गुरु का शुभ योग बताता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार चंद्रमा का विवाह दक्ष प्रजापति की सताईस कन्याओं से हुआ था। ये सभी कन्याएँ सताईस नक्षत्रों की प्रतीक भी मानी जाती हैं। इन्हीं सताईस नक्षत्रों के योग से एक चंद्रमास भी पूरा होता है। चंद्रमा की सताईस पत्नियों का सच क्या है? चंद्रमा की सताईस पत्नियों में सबसे चर्चित नाम रोहिणी का है। सभी नक्षत्रों में भी रोहिणी नक्षत्र को ही उत्तम माना गया है। चंद्रमा अपनी पत्नी रोहिणी से सबसे ज़्यादा प्रेम करते थे। बुध ग्रह को चंद्रमा और रोहिणी की ही संतान माना जाता है। चंद्रमा, रोहिणी और बुध को लेकर कई सारी कहानियां भी मशहूर थी। दरअसल रोहिणी से चंद्रमा का अत्यधिक प्रेम ही उनके लिए सबसे बड़ी मुश्किल बन गया था, जिसके बाद चंद्रमा को भीषण श्राप का सामना करना पड़ा। चांद को श्राप कैसे मिला था? कहते हैं चंद्रमा अपनी पत्नी रोहिणी से इतना प्रेम करने लगे कि अन्य 26 पत्नियों को चंद्रमा ने दुखी करना स्टार्ट कर दिया। मतलब उनके बर्ताव से जो उनकी 26 पत्नियां थी वो दुखी रहती थी, जिसके बाद सभी 26 पत्नियों ने अपने पिता दक्ष प्रजापति से चांद की शिकायत की। बेटियों के दुख से क्रोधित दक्ष ने चंद्रमा को श्राप दे डाला। दक्ष के श्राप के बाद चंद्रमा क्षय रोग के शिकार हो गए। श्राप से ग्रसित होकर चंद्रमा का तेज क्षीण पड़ने लगा। इससे पृथ्वी की वनस्पतियों पर भी बुरा असर पड़ने लगा था। चांद को श्राप से मुक्ति कैसे मिली? कहते हैं कि संकट की इस स्थिति में भगवान विष्णु ने मध्यस्थता की। विष्णु के हस्तक्षेप से ही दक्ष का गुस्सा कम हुआ, जिसके बाद उन्होंने चंद्रमा को इस शर्त पर फिर से चमकने का वरदान दिया कि चांद का प्रकाश कृष्ण पक्ष में क्षीण होता जाएगा। अमावस्या पर चांद का प्रकाश पूरी तरह से गायब हो जाएगा, लेकिन शुक्ल पक्ष में चंद्रमा का उद्धार होगा और पूर्णमासी को चंद्रमा का तेज पूर्ण रूप से दिखेगा। आसमान पर चमकता चांद सनातन काल से ही इंसानों को आकर्षित करता रहा है। कहते हैं सभी सोलह कलाओं में निपुण चांद का रंग कभी दूध की तरह जग सफ़ेद हुआ करता था और यह दाग मुक्त भी था। फिर उस पर लगे दाग का रहस्य क्या है? कभी पूरी तरह से सफ़ेद दिखने वाला चांद रूप सृष्टि के सबसे अनुपम सौंदर्य का प्रतीक था, पर फिर कुछ ऐसा हुआ जिसने सफ़ेद चांद के दामन पर दाग लगा दिया। आखिर चमकते चांद पर कैसे लगा कलंक का दाग? चांद पर कलंक कैसे लगा? चांद पर लगे दाग से जुड़ी भी कई सारी पौराणिक मान्यताएं हैं। कहते हैं भगवान शिव के तिरस्कार से अपमानित होकर सती ने जब यज्ञ की अग्नि में कूदकर अपनी जान दे दी तो उस समय शिव इतने क्रोधित हो गए थे कि तांडव करने लगे। भगवान शिव ने इसके लिए दक्ष प्रजापति को जिम्मेदार माना था और उनका वध करने निकल पड़े। पौराणिक कथाओं के मुताबिक शिव ने दक्ष को लक्ष्य कर अचूक बाण से प्रहार किया था। बचने के लिए दक्ष ने मृग का रूप धारण कर लिया। मृग बनकर दक्ष ने खुद को चंद्रमा में छिपा लिया था। वही मृग रूप चंद्रमा में दाग की तरह दिखता है, इसलिए चंद्रमा का नाम मृगांक भी है। मृग यानी हिरण और अंक का मतलब होता है कलंक या फिर दाग। चांद को गणेश ने श्राप क्यों दिया? चांद पर दाग लगने की एक और कहानी भी काफ़ी ज़्यादा प्रचलित है। ये कहानी है गणपति बप्पा यानी भगवान गणेश से चंद्रमा को मिले श्राप की। कहते हैं चंद्रमा को अपने तेज और रूप रंग पर इतना ज़्यादा अभिमान था कि उन्होंने एक बार भगवान गणेश का भी अपमान कर डाला, जिसका नतीजा उन्हें श्राप के रूप में भुगतना पड़ा। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार एक बार ब्रह्मा जी ने चतुर्थी के दिन गणेश जी का व्रत किया था। गणेश जी ने प्रकट होकर ब्रह्मा जी को सृष्टि रचना के मोह से मुक्त होने का वरदान दिया। गणेश जी जाने लगे तो चंद्रमा ने उनके रंग रूप का मजाक उड़ाया। चंद्रमा ने गणेश के लंबोदर और गजमुख का उपवास किया। गणेश ने क्रोध में चंद्रमा को बदसूरत होने का श्राप देते हुए कहा, जो भी चांद को देखेगा उस पर झूठा कलंक लगेगा। चांद ने गणेश को कैसे मनाया? कहते हैं उसके बाद चंद्रमा ने नारद की सलाह पर गणेश जी का लड्डुओं और मालपुए से पूजा किया। तब गणेश जी ने श्राप तो वापस ले लिया, पर यह भी कह कह डाला कि जो भाद्र मास की शुक्ल पक्ष की चतुर्थी को चांद देखेगा उसे चांद का कलंक जरूर लग जाएगा। कहते हैं भगवान श्री कृष्ण पर भी समय तक मणि की चोरी का कलंक इसलिए लगा था क्योंकि उन्होंने गणेश चतुर्थी के दिन चांद के दर्शन कर लिए थे। तो दोस्तों, ये थी सताईस पत्नियों वाले चांद पर दाग लगने की पूरी संपूर्ण जानकारी। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है और आगे भी आप ऐसी ही वीडियो और देखना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और अन्य जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, अपना ख्याल रखना।